Hello friends, नमस्ते। आज हम लेकर आए हैं बहुत ही हेल्दी, बहुत ही टेस्टी नाश्ता की recipe. फ्रेंड्स, आपने मक्के की रोटी तो बहुत खाए होंगे, लेकिन आज हम बनाएँगे मक्के के आटे से बहुत ही healthy breakfast recipe. तो फ्रेंड्स, वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आता है तो एक छोटा सा लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे लिए एक बाउल और बाउल में हम ऐड किए हैं एक गाजर को कद्दूकस करके। उसके बाद हम यहाँ पे एक छोटा साइज़ के टमाटर को बारीक काट कर ऐड कर दिए हैं। उसके बाद एक प्याज को भी बारीक काट कर ऐड कर दिए हैं और यहाँ पे हम दो हरी मिर्च को बारीक काट कर ऐड किए हैं। और उसके बाद इसमें हम ऐड किए हैं यहाँ पे ब्लैक पेपर यानी काली मिर्च पाउडर एक चौथाई चम्मच और स्वाद के अनुसार ऐड करेंगे नमक। अब इन सबको हमें अच्छा से मिला लेना है और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे मक्के का आटा। फ्रेंड्स, ये नाश्ता ना बहुत ही ज़्यादा हेल्दी बनकर तैयार होता है और खाने में भी इतना टेस्टी लगता है फ्रेंड्स कि एक बार बना लेंगे तो बार बार बनाएँगे इसी तरीके से, इतना ये टेस्टी बनकर तैयार होता है। तो देखिए, हम एक कटोरी यहाँ पे ऐड किए हैं मक्के का आटा। फ्रेंड्स, आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा ले सकते हैं, जितना आपको ज़रूरत हो उसके हिसाब से आप यहाँ पे ले सकते हैं। और देखिए, अब हम इसको अच्छा से मिला लेंगे और उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका हमें एक डो तैयार करना है। फ्रेंड्स, एक ही बार इसमें पानी ऐड नहीं करना है, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी ऐड करेंगे और ये इसका एक डो हम तैयार करेंगे। फ्रेंड्स, इसमें ज़्यादा मसाले डालने की ज़रूरत नहीं होता है, बस इतना ही मसाले में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होता है। एक बार बना लिए ना फ्रेंड्स तो इसका स्वाद भूल नहीं पाएँगे, बार बार बनाएँगे। और मक्के का आटा है तो हेल्दी तो है ही, और ये सब्जियों के साथ बनाया जा रहा है तो इसको कोई भी खा सकता है। और बिल्कुल दो बूंद ऑयल में बनकर तैयार होगा और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। तो देखिए, अब इसको हमें हाथ से बढ़िया से मसल कर इसका एक डो तैयार करना है। तो इस तरह से इसको हमें अच्छे से हाथ से मसलना है और ये अपने आप ही एकदम बढ़िया से डो फॉर्म में आ जाएगा। देखिए कितना बढ़िया ये ना चिपकता है, ना हाथ में चिपकता है, ना बर्तन में चिपकता है, इतना बढ़िया इसका डो तैयार होता है। तो देखिए कितना अच्छा ये अब ये तैयार हो गया है। देखिए बिल्कुल बिना चिपके और कितना अच्छा ये हमारा डो लगकर तैयार हो गया है मक्के का आटा का। देखिए इस प्रकार से। तो हम इसको अब देखिए अब दोबारा से हम हाथ धो ले रहे हैं और उसके बाद हम इसको हाथ में लेकर अब छोटा छोटा करके इसका हम लोई तैयार करेंगे।
तो फ्रेंड्स देखिए इस तरह ना इसको हाथ पर घुमाते हुए इसको बनाना है। ऐसे जैसे गेहूं के आटे के लोई बनता है ना, वैसे बिल्कुल ये नहीं बन पाएगा, क्योंकि ये हाथ में थोड़ा सा लगता है। तो इस तरह आप इस तरह इसको हाथ से घुमाते हुए बढ़िया से इसका एक पेड़ी बनाकर तैयार करने। देखिए इस तरह से, देखिए फिर दोबारा से हम आपको दिखा दे रहे हैं। देखिए इसी तरह इसको बस हाथ में इसको जैसे लड्डू बनाते हैं ना, बस लड्डू जै, जैसे बनता है बस उसी तरह हमें इसका लोई बनाना है हाथ पर घुमाते हुए। तो इसी तरह फ्रेंड्स सभी बनाकर हम तैयार कर लेंगे और उसके बाद चलते हैं अगले प्रोसेस की तरफ। तो फ्रेंड्स देखिए हमारा एक और यहाँ पे पेड़े बनकर तैयार हो गया है। तो देखिए हम यहाँ पे सभी को बनाकर तैयार कर लिए हैं। और फ्रेंड्स आप इसे ना आप अपने हिसाब से छोटा या बड़ा कर सकते हैं, जितना आपको बड़ा नाश्ता बनाना है उतने बड़े बना सकते हैं या छोटे बना सकते हैं। आप इसे ना बच्चों के टिफिन के लिए भी बनाकर दे सकते हैं, बच्चों को तो बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो देखिए हम यहाँ पे लिए हैं एक प्लास्टिक सीट। तो प्लास्टिक सीट पर ना बहुत ही अच्छा ये बनता है। और उसके बाद देखिए हम इस पे थोड़ा सा घी या ऑयल लगा लें ताकि ये इसमें चिपके नहीं। और उसके बाद एक हमें यहाँ पे जो बना कर रखे हैं पेड़े उसको रखना है। और उसके बाद देखिए दू, दूसरे तरफ से भी हमें इस प्लास्टिक सीट को फोल्ड कर देना है। और उसके बाद देखिए हाथ से घुमाते हुए धीरे धीरे आप हाथ से भी बना सकते हैं या इसे प्लेट से भी आप दबा कर बना सकते हैं। तो देखिए एक ना यहाँ पे थाली या प्लेट ले लीजिए, उसके बाद इसको आराम से इस तरह राउंड शेप में घुमाते हुए आराम आराम से और इसको बना लीजिए। बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो जाता है। देखिए कितना आसानी से बनकर तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स देखिए इसको कैसे उठाना है। तो इस तरह से ऊपर से प्लास्टिक सीट हटाकर और जो फटा है ना किनारे से, तो इसको थोड़ा सा बराबर कर लीजिए, चाहे ऐसे भी बना सकते हैं। और उसके बाद इस तरह इसको हाथ पे रखना है। देखिए यहाँ पे हम लिए हैं एक नॉन स्टिक तवा, तो आप कोई सा भी तवा ले सकते हैं या पेन ले सकते हैं। और उसके बाद देखिए हम थोड़ा सा इस पे घी लगा लिए हैं फ्रेंड्स। और उसके बाद देखिए इस तरह हाथ पे लिए हैं और उसके बाद ऊपर से हमें हटाना है प्लास्टिक सीट को। बहुत ही आसानी से बिना फटे बहुत ही आसानी से निकल जाता है। देखिए कितना अच्छा से ये निकल गया और ना फटा है ना टूटा है। तो देखिए इस एक तरफ से ये बढ़िया से सीख जाएगा ना, तो इसको पलट कर और हमें दूसरे तरफ से भी बढ़िया से सेक लेना है। दोनों तरफ से बढ़िया से इसमें घी लगाकर और बढ़िया से सेक लेना है। बहुत ही चटपटा, बहुत ही टेस्टी ये बनकर तैयार होता है।
तो आप इसे ना सुबह breakfast हो या शाम के छोटी मोटी भूख में इसे बना सकते हैं। पेट तो भरेगा लेकिन मन नहीं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये लगता है फ्रेंड्स खाने में। तो देखिए इसी तरह देखिए कितना अच्छा प्यारा कलर इसमें आ गया है। तो इसी तरह लटते पलटते हुए हमें सभी बनाकर तैयार कर लेना है। और देखिए दोबारा से आपको बनाना है फ्रेंड्स, एक ही बार इसको बनाना नहीं है। एक बनाकर और सेक लीजिए तो फिर एक एक करके बनाते जाइए और इसको सेकते जाइए इस तरह से। देखिए एक और हम आपको बनाकर दिखा दे रहे हैं। बस सेम प्रोसेस से आपको ऐसे सीट पे थोड़ा सा घी लगाना है और उसके बाद इसको बढ़िया से थाली से दबाते हुए और बढ़िया से इसको बना लेना है। बहुत ही आसान है बनाना फ्रेंड्स। बस थोड़ा सा कुछ बातों का आप ध्यान रखकर इसको बहुत ही आसानी से बनाकर तैयार कर सकते हैं। देखिए कितना अच्छा ये बनकर तैयार हो गया, हम आपको दिखा रहे हैं। तो फ्रेंड्स आप छोटा या बड़ा आप अपने मनपसंद बना सकते हैं। तो देखिए दोबारा से भी हम इसमें तवा में डाल दिए हैं और इसको बढ़िया से उलटते पलटते हुए और इसमें घी लगाकर बढ़िया से सुनहरा कलर आने तक हम इसको सेक ले रहे हैं। देखिए ना टूटेगा ना फटेगा, बहुत ही अच्छा ये नाश्ता बनकर तैयार होता है। तो फ्रेंड्स आपको ना इसको दोनों तरफ़ से बढ़िया से घी लगाकर और बढ़िया से लटते पलटते हुए बढ़िया से प्यारा कलर आने तक इसको सेक लेना है। देखिए कितना आसानी से बनकर तैयार हो जाता है। बच्चे बड़े सबको बहुत ज़्यादा पसंद आता है ये। बच्चे के लंच बॉक्स के लिए बना सकते हैं, इतना हेल्दी ये है। देखिए देखने में कितना अच्छा लग रहा है फ्रेंड्स, कितना प्यारा कलर आया है। तो इसी तरह सभी नाश्ते को बनाकर तैयार कर लेंगे और चलिए यहाँ पे सर्व करके दिखा रहे हैं। देखिए इसको हम ना टमाटर के चटनी के साथ सर्व किए हैं। चटनी के साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है या बच्चे सॉस के साथ भी इसको खाना पसंद करते हैं। हम इसे तो देखिए तोड़कर भी दिखा रहे हैं कितना अच्छा ये कितना पतला बना है और देखिए देखने में कितना अच्छा लग रहा है फ्रेंड्स। तो उम्मीद है कि वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो एक छोटा सा लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ और प्यारा सा कमेंट करके बताइएगा कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।